कि इस कार्बन के ऊपर जब न्यूक्लियोफाइल का अटैक होगा तो क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं। ये जो कार्बोनिल ग्रुप का कार्बन है, ये कार्बन प्लेनर होता है, इनेंशियोमर्स, दैट मीन्स कि ये मिक्सचर में प्रेजेंट होंगे और इनके मिक्सचर को ही हम यहाँ पे रेसमिक मिक्सचर बोलेंगे। एल्डिहाइड के कंपैरिजन में Ketone की रिएक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो यहाँ पे इस कार्बोनिल कार्बन के पास ये दो अल्काइल ग्रुप हैं, जब ये न्यूक्लियोफाइल इस पे अप्रोच करता है तो इसके साइज की वजह से एक रिपल्सन, एक तरीके का हिंड्रेंस क्रिएट हो जाता है। हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग एल्डिहाइड एंड Ketone के लिए Nucleophilic Addition Reaction देखने वाले हैं। Nucleophilic Addition Reaction क्या होती है, कैसे होती है, इसकी मैकेनिज्म क्या है, इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं, ये हम आज देखने वाले हैं। अगर हम Nucleophilic Addition Reaction की बात करें तो Nucleophilic Addition Reaction के लिए हमें पोलराइज्ड बॉन्ड चाहिए होंगे और ये जो पोलराइज्ड बॉन्ड है हमारा वो कहाँ मिलेगा? मुझे कार्बोनिल ग्रुप में मिलेगा और कहाँ मिलेगा? इमीन में मिलेगा और कहाँ मिलेगा? साइनाइड में मिलेगा। Student, 90% nucleophilic addition reaction carbonyl group या कहें एल्डिहाइड एंड कीटोन्स देते हैं। Nucleophilic Addition Reaction में क्या रिक्वायरमेंट है, ये रिएक्शन कैसे होती है, इसके लिए प्रॉपर कंडीशन क्या है और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उन क्वेश्चन को आसानी से हम कैसे देख करके और सॉल्व कर सके, ये हम आगे देखने वाले हैं। सबसे पहले आइए हम देख लेते हैं कि aldehyde and ketone nucleophilic addition reaction क्यों देते हैं। हम अगर देखें यहाँ पे तो एल्डिहाइड एंड Ketone की Nucleophilic Addition Reaction एक कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है। इसकी मीनिंग क्या है कि न्यूक्लियोफाइल सबसे पहले इसमें अटैक करेगा, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि न्यूक्लियोफाइल का अटैक ही इसमें स्लोवेस्ट स्टेप होगा। इसी वजह से इस रिएक्शन को हम Nucleophilic Addition Reaction कहेंगे। ये जो Nucleophilic Addition Reaction है ये कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है एल्डिहाइड एंड कीटोन्स की। इस Nucleophilic Addition Reaction के अंदर क्या होता है, कार्बोनिल कार्बन पे न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है। स्टूडेंट, यहां पे अगर हम बात करें कार्बोनिल कार्बन, देखें कार्बोनिल कार्बन, जैसा मैंने आपको बताया ये कार्बोनिल कार्बन है। इस कार्बोनिल कार्बन के लिए अगर हम देखें तो ये पूरा का पूरा जो हमारा ग्रुप है कार्बोनिल ग्रुप, इसके कार्बन को हम कार्बोनिल कार्बन बोल रहे हैं। यहां पे ये कार्बोनिल कार्बन का जो पाई बॉन्ड है वो पोलराइज्ड है, दैट मीन्स ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव दो अलग-अलग चार्जेज में ये स्प्लिट हो जाता है, बट कार्बोनिल ग्रुप अपने इस फर्स्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में ही ज़्यादा स्टेबल होता है। तो यहां अगर हम देख रहे हैं तो हमें एक चीज़ दिख रही है और वो ये कि इस कार्बन पे जो पॉजिटिव चार्ज आ रहा है इसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जा रहा है और यही वो वजह है जिसकी वजह से ये Nucleophilic Addition Reaction को देगा। अब आइए देखते हैं कि इस कार्बन के ऊपर जब न्यूक्लियोफाइल का अटैक होगा तो क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं। ये जो कार्बोनिल ग्रुप का कार्बन है ये कार्बन प्लेनर होता है। प्लेनर होता है मीन्स अगर आप देखें तो ये कार्बन प्लेनर कार्बन है। प्लेनर कार्बन मीन्स कि इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है, जिसकी वजह से जब इस कार्बन पे न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है तो वो या तो एबव द प्लेन होगा या तो बिलो द प्लेन होगा। मीन्स यहां पे इस कार्बोनिल कार्बन के ऊपर nucleophile above the plane and below the plane से अटैक करेगा। कैसे, आइए इसके मैकेनिज्म में देखते हैं, पर उसके पहले एक चीज और देखें कि जब न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है तो ये कार्बन, कौन सा कार्बन, कार्बोनिल ग्रुप का, कार्बोनिल ग्रुप का कार्बन अगर कायरल हो जाए, दैट मीन्स कि इस पे फोर डिफरेंट ग्रुप हो जाए, तो इसका जो प्रोडक्ट होगा वो एक रेसमिक मिक्सचर के फॉर्म में हमें मिलेगा। Racemic mixture means 50% R configuration and 50% S configuration का कंपाउंड मिलेगा। ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ पे टू कंपाउंड का हमें मिक्सचर मिलेगा। इस चीज को हम यहाँ इसकी मैकेनिज्म में देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक कार्बोनिल ग्रुप का ये डायग्राम दिया हुआ है जिसपे ये न्यूक्लियोफाइल क्या कर रहा है, above the plane and below the plane attack कर सकता है। 50% चांस है कि ये अबव द प्लेन अटैक करेगा, 50% चांस है कि ये बिलो द प्लेन हो, यहाँ पे इस कार्बोनिल कार्बन पे अटैक करेगा।
जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से ये कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड जो पाई बॉन्ड है वो ब्रेक हो रहा है। और इसके ब्रेक होने से आप देखें जब ये अबव द प्लेन अटैक कर रहा है तो न्यूक्लियोफाइल यहां पे ऐड होगा, और जब ये बिलो द प्लेन अटैक कर रहा है तो न्यूक्लियोफाइल यहां below the plane carbonyl carbon से ऐड हो रहा है। जैसा मैंने आपको बताया कि Nucleophilic Addition Reaction में न्यूक्लियोफाइल का जो अटैक है वो एक स्लोवेस्ट स्टेप होता है, इसलिए इसका जो पहला स्टेप है जिसमें न्यूक्लियोफाइल का अटैक है ये स्लोवेस्ट होगा और इसीलिए हम इसको बोलेंगे आरडीएस। अब यहां पे जो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आया वो इस इलेक्ट्रोफाइल के साथ ऐड होगा। इलेक्ट्रोफाइल के साथ ऐड होने के बाद जैसे कि टू पॉसिबिलिटीज बन रही हैं यहाँ पे, तो टू कंपाउंड बन जाएंगे and these both compound are enantiomers. That means कि ये मिक्सचर में प्रेजेंट होंगे और इनके मिक्सचर को ही हम यहाँ पे रेसमिक मिक्सचर बोलेंगे। इसके अंदर अगर हम दोनों ग्रुप सेम ले लेते हैं, कार्बोनिल कार्बन से अगर हम दोनों ग्रुप सेम ले लेते हैं तो उस केस में हमें इनेंशियोमर नहीं मिलेगा। तो इनेंशियोमर के लिए हमें ये बात ध्यान रखनी है कि यहाँ पे कार्बोनिल कार्बन के साथ जो ग्रुप हैं वो डिफरेंट होने चाहिए। अगर यहाँ पे दोनों ग्रुप हमारे सेम हो जाएंगे तो इनेंशियोमर नहीं मिलेगा। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन मेरे पास आता है कि इसमें से कौन से कंपाउंड में Nucleophilic Addition होने के बाद इसका प्रोडक्ट ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा या रेसमिक मिक्सचर नहीं बनाएगा, तो हम सबसे पहले देखेंगे कि क्या ये दोनों ग्रुप सेम है या नहीं है। स्टूडेंट, ये जो रिएक्शन हो रही है इस रिएक्शन को दो फैक्टर गवर्न करते हैं। वो कैसे, आओ हम देख लेते हैं। आप जैसा कि देख रहे हो कि ये न्यूक्लियोफाइल कार्बोनिल कार्बन पे अटैक कर रहा है, तो क्या इसके लिए कोई ऐसे फैक्टर हैं जो इसके अटैक को इन्हेंस कर दे या इसके अटैक को स्लो डाउन कर दे। तो आइए इन फैक्टर की बात कर लेते हैं। और ये फैक्टर यहाँ पे Nucleophilic Addition Reaction के रिएक्टिविटी को गवर्न करेंगे, डिसाइड करेंगे। ये कौन-कौन से फैक्टर्स हैं ये जानने के पहले आइए देख लेते हैं कि जो एल्डिहाइड हैं, aldehyde are more reactive than ketones toward nucleophilic attack.
ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि यहां पे टू अल्काइल ग्रुप या टू डिफरेंट ग्रुप या टू सेम ग्रुप का जो steric effect है और electronic effect है वो इनकी रिएक्टिविटी को डिसाइड करेगा। कैसे, आइए देखते हैं। यहां पे जो ये कार्बन है, इस कार्बन पे न्यूक्लियोफाइल का अटैक, electronic effect. अब electronic effect की अगर हम बात करें तो electronic effect में हमारे पास दो तरह के इफेक्ट हैं, I effect, inductive effect and resonance effect और एम इफेक्ट। दैट मीन्स कोई ऐसा ग्रुप जो इस कार्बोनिल कार्बन से अटैच है उसके इंडक्टिव इफेक्ट का इसके रिएक्टिविटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, नंबर वन। या फिर कोई ऐसा ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन के पेयर को इस कार्बोनिल ग्रुप के पास डोनेट कर रहा है या यहां से इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ कर रहा है, उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। सेकेंड फैक्टर है steric effect. Steric effect में क्या है? Steric effect में दो चीजें हैं, नंबर ऑफ जो ग्रुप है एंड साइज ऑफ ग्रुप। तो हमने यहां पे दो फैक्टर्स को आइडेंटिफाई कर लिया जो एल्डिहाइड एंड Ketone की न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के टुवर्ड्स रिएक्टिविटी को डिटरमाइन करने वाले हैं। और अब हमने ये भी देख लिया कि Ketone के पास टू बिगर साइज ग्रुप होते हैं या टू अल्काइल ग्रुप होते हैं, इसलिए एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी Ketone के रिस्पेक्ट में ज़्यादा होती है। आइए electronic effect को देखते हैं। Electronic effect क्या होता है? एल्डिहाइड के पास Ketone के रिस्पेक्ट में जो कार्बोनिल कार्बन का कार्बन है उसके पास पार्शियल पॉजिटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होता है, और वह ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एल्डिहाइड के पास जो हाइड्रोजन होगा, जो हाइड्रोजन उस पर अटैच होगा, उसकी electron donating tendency alkyl group के रिस्पेक्ट में कम होती है। मीन्स अगर हम बात करें यहाँ पे तो इस कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, इस ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज है। एल्डिहाइड में हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने की टेंडेंसी Ketone के रिस्पेक्ट में अगर हम देखें तो यहाँ पे Ketone में इलेक्ट्रॉन जो अल्काइल ग्रुप है कार्बोनिल कार्बन पे वो ज़्यादा अवेलेबल कराएगा एज कंपेयर टू हाइड्रोजन, जिसकी वजह से एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी Ketone से ज़्यादा हो जाएगी। तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है कि जब भी कभी हम एल्डिहाइड एंड Ketone की रिएक्टिविटी को कंपेयर कर रहे हैं, so reactivity of aldehyde is always greater than ketone for the nucleophilic addition reaction. अब क्या होगा अगर हम अलग-अलग तरह के एल्डिहाइड एंड अलग-अलग तरह के कीटोन्स की रिएक्टिविटी को एक स्पेक्ट्रम के फॉर्म में देखें, कंपेयर करें। आइए देख लेते हैं कि यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज एल्डिहाइड के कार्बन पे ज़्यादा है, सो दैट जो न्यूक्लियोफाइल है वो एल्डिहाइड पे ज़्यादा इजीली अटैक करेगा एज कंपेयर टू Ketone. इसमें जो steric effect है उसको भी हम कंसीडर कर लेते हैं। Ketone के पास टू अल्काइल ग्रुप होते हैं, जिसकी वजह से एल्डिहाइड के कंपैरिजन में Ketone की रिएक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो यहाँ पे इस कार्बोनिल कार्बन के पास ये दो अल्काइल ग्रुप हैं, जब ये न्यूक्लियोफाइल इस पे अप्रोच करता है तो इसके साइज की वजह से एक रिपल्सन, एक तरीके का हिंड्रेंस क्रिएट हो जाता है। तो अगर हम इलेक्ट्रॉनिक एंड steric effect दोनों को एक साथ कंसीडर करें तो यहाँ पे हम देखेंगे कि सबसे ज़्यादा एलिफेटिक एल्डिहाइड रिएक्टिव होगा, फॉलोड बाय एरोमेटिक एल्डिहाइड, उसके बाद एलिफेटिक Ketone होगा, और सबसे कम अगर कोई रिएक्टिव होगा तो एरोमेटिक Ketone रिएक्टिव होगा। So this is the order for the reactivity of aldehyde and ketone. Aldehyde में भी एलिफेटिक एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी एरोमेटिक एल्डिहाइड के रिस्पेक्ट में ज़्यादा होगी। Ketone की अगर हम बात करें तो एलिफेटिक Ketone की रिएक्टिविटी एरोमेटिक Ketone के रिस्पेक्ट में ज़्यादा होगी। आइए इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। यहाँ पे हमने अलग-अलग तरीके के अलग-अलग टाइप के एल्डिहाइड एंड Ketone लिए हुए हैं। स्टूडेंट, जैसा कि हमें पता है कि हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी को हम क्या मान लेते हैं, नेग्लिजिबल मान लेते हैं। यहाँ पे एक मिथाइल ग्रुप है, इसकी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी हाइड्रोजन से ज़्यादा होगी। यहाँ पे बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग की वजह से स्टेरिक फैक्टर आ जाएगा। यहाँ पे टू मिथाइल ग्रुप है, इनकी टू मिथाइल ग्रुप की इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो अगर हम इन एल्डिहाइड एंड Ketone की रिएक्टिविटी देखें तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव यहाँ पे ए होगा, उसके बाद बी होगा, then C, then D, then E होगा। आइए चेक कर लेते हैं। तो यहां पे हमने ये देखा कि इलेक्ट्रॉन जितना कम अवेलेबल होगा कार्बोनिल के कार्बन पे, उसकी रिएक्टिव उतनी रिएक्टिविटी उतनी ही ज़्यादा होगी। साथ ही साथ कार्बोनिल कार्बन से जो ग्रुप लगा हुआ है उसका साइज और नंबर अगर कम होगा तो भी रिएक्टिविटी ज़्यादा हो जाएगी। क्या होगा अगर हम सारे एल्डिहाइड ले लें और एल्डिहाइड में सिर्फ और सिर्फ हम किसको चेंज करें, सब कुछ नंबर ऑफ कार्बन है हमारे पास, सारे कंपाउंड एल्डिहाइड हैं, सिर्फ electron donating and electron withdrawing group की अगर हम बात करें तो माइनस आई ग्रुप अगर प्रेजेंट होगा, माइनस आई ग्रुप ये क्या करेगा, रिएक्टिविटी को इंक्रीज करेगा। माइनस आई ग्रुप रिएक्टिविटी को इंक्रीज करेगा। प्लस आई अगर कहीं ग्रुप प्रेजेंट है तो वो रिएक्टिविटी को क्या कर देगा, डिक्रीज कर देगा। सो that अगर हम इसमें देखें तो यहाँ पे थ्री क्लोरीन इस एल्डिहाइड में प्रेजेंट हैं। हम ये जानते हैं कि ये जो क्लोरो ग्रुप है वो एक माइनस आई ग्रुप होता है जो इलेक्ट्रॉन को इंडक्टिव इफेक्ट के थ्रू अपनी तरफ खींचता है। यहाँ पे वही क्लोरो ग्रुप नंबर में टू है, यहाँ पे क्लोरो ग्रुप सिंगल है। अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे देखेंगे तो मिथाइल ग्रुप है, यहाँ अगर हम देखेंगे तो इथाइल ग्रुप है। इथाइल ग्रुप का plus I effect methyl group के कंपैरिजन में ज्यादा होता है। स्टूडेंट, अब यहाँ पे किसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी? सभी एल्डिहाइड हैं तो हम माइनस आई को सबसे पहले प्रायोरिटी में रखेंगे, फिर मिथाइल के प्लस आई ग्रुप को देखेंगे और लास्ट में हम यहाँ पे इथाइल के प्लस आई इफेक्ट को कंसीडर करेंगे। आइए देखते हैं, सबसे ज्यादा रिएक्टिव है यहाँ पे compound A, then B, then C, then D, then E. एक और एग्जांपल से इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। देखते हैं कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में अगर सभी एरोमेटिक एल्डिहाइड हैं तो एरोमेटिक एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी पे plus M and minus M और माइनस आई का क्या इफेक्ट होता है। जैसा हमने पहले भी देखा कि जो इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करने वाले ग्रुप हैं वो इस कार्बोनिल कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज के मैग्नीट्यूड को इंक्रीज कर देंगे तो यहाँ पे हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं इस ग्रुप को। NO2 group minus M and minus I है। अगर हम OH ग्रुप की बात करें तो ये ग्रुप प्लस एम है और माइनस आई है। हेलोजन के बारे में हम जानते हैं कि halogens show only inductive effect, तो ये माइनस आई ग्रुप होगा। अब हम यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं माइनस आई ग्रुप की वजह से और माइनस एम ग्रुप की पावर की वजह से यहाँ पे NO2 की रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा हो जाएगी। नाउ प्रॉब्लम यहाँ पे है कि जब हम पैरा पोजीशन पे यहाँ पे OH एंड Cl को ले रहे हैं तो इसमें हम कैसे डिसाइड करेंगे? बहुत सिंपल है। हम ये बात जानते हैं कि OH ग्रुप का minus I effect Cl group के माइनस आई इफेक्ट से कम होता है, और ये भी जानते हैं कि जो प्लस एम इफेक्ट है वो रिएक्टिविटी को डिक्रीज करता है। अब हम यहाँ पे आसानी से डिसाइड कर सकते हैं कि जो कंपाउंड हमारा C होगा वो कंपाउंड B के रिस्पेक्ट में ज़्यादा रिएक्टिव होगा। तो क्या ऑर्डर बनेगा, आइए देख लेते हैं। A is more reactive than C and C is more reactive than B. Now अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें स्टूडेंट, यहाँ पे हम एक Nucleophilic Addition Reaction के एग्जाम्पल को भी आपसे शेयर करना चाहेंगे। Addition of hydrogen cyanide, HCN का एडिशन कैसे होगा एल्डिहाइड एंड Ketone में, दोनों के लिए सेम मैकेनिज्म है। प्रोडक्ट का डिफरेंस आ सकता है, वो हम अभी देखते हैं। अगर हम यहाँ पे देखें स्टूडेंट तो ये एल्डिहाइड है, इस एल्डिहाइड के साथ हमने HCN लिया हुआ है, साथ में हमने माइल्ड बेसिक मीडियम लिया हुआ है, बिकॉज HCN एक वीक एसिड है और वीक एसिड को रिएक्ट करने के लिए या तो इसके हम सॉल्ट को इसमें मिक्स करेंगे या तो माइल्ड बेसिक मीडियम लेंगे। HCN का एडिशन एल्डिहाइड एंड Ketone में बहुत ही कॉमन है और इसके क्वेश्चंस भी आते हैं। अब आइए देखते हैं इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा। इसका प्रोडक्ट बनेगा साइनोहाइड्रिन। तो एक बात अगर हम देखें यहाँ पे, और वो ये कि अगर अल्काइल ग्रुप एंड हाइड्रोजन या फिर दोनों अल्काइल अलग-अलग हों तो उस केस में क्या हो रहा है, साइनोहाइड्रिन बनेगा और साइनोहाइड्रिन का जो कार्बन है वो कैसा होगा, कायरल होगा। तो अगर ये ग्रुप डिफरेंट है तो हम ये पूरे एश्योरिटी के साथ कह सकते हैं कि इसका रेसमिक मिक्सचर बनेगा। बट सोचिए क्या होगा अगर यहां दोनों हाइड्रोजन आ जाएंगे तो क्या इसका प्रोडक्ट ऑप्टिकली एक्टिव होगा, क्या वो रेसमिक मिक्सचर के फॉर्म में होगा? आंसर है नहीं। तो यहां पे अगर डिफरेंट ग्रुप हैं तो प्रोडक्ट कैसा होगा, रेसमिक मिक्सचर के फॉर्म में होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, क्योंकि सोल्यूशन में इक्वल अमाउंट प्रेजेंट हैं दोनों ही ऑप्टिकल आइसोमर्स के। अब अगर हम इसकी मैकेनिज्म को देखें, इसकी मैकेनिज्म आप देखें तो मैकेनिज्म में क्या हो रहा है कि मैकेनिज्म में साइनाइड जो कि एक न्यूक्लियोफाइल है वो अटैक करता है किस पे, इस कार्बोनिल के कार्बन पे। इसके अटैक करने से यहां पे पाई बॉन्ड डिस्प्लेस हो जाएगा किसके पास, ऑक्सीजन के पास। रिजल्ट क्या निकलेगा इसका, टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट बनेगा, टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट। आप देखें ये जो कार्बन है इसमें sp2 प्लेनर कार्बन हमारा किसमें चेंज हो रहा है, टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट जो sp3 हो रहा है। ध्यान से देखें sp2 कार्बोनिल कार्बन चेंज हो रहा है टेट्राहेड्रल sp3 कार्बन में। नाउ ये स्टेप हमारी क्या हो गई, यहां पे आरडीएस हो गई। जैसा हमने आपको बताया कि ये स्लोएस्ट स्टेप होगा, first step attack of nucleophile is slowest step. अब क्या होगा, अब यहां पे एक प्रोटॉन को लेगा ये HCN से, तो प्रोटॉन का ट्रांसफर हुआ जिससे हमारा फाइनल प्रोडक्ट क्या बन गया, साइनोहाइड्रिन बन गया। और अब यहां से जो ये साइनाइड आयन है वो आगे फिर रिएक्शन को कंटिन्यू करेगा। तो यहां पे ये जो स्टेप है second, second step is the fast step, ये फास्ट होगा। और ये जो सेकेंड फर्स्ट स्टेप है ये कैसा होगा, ये स्लो होगा। तो स्टूडेंट यहां पर अब हम क्या कर सकते हैं कि ये जो ग्रुप हैं हाइड्रोजन और अल्काइल, इनको हम इंटरचेंज करके कौन सा साइनोहाइड्रिन बन रहा है ये भी देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहां इस एसिटल्डिहाइड को लेते हैं तो एसिटल्डिहाइड में क्या होगा, सबसे पहले कि ये टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट बन जाएगा। नाउ ये HCN से H प्लस लेके और एसिटल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन में कन्वर्ट हो जाएगा। स्टूडेंट, मैंने आपको जैसा बताया था कि HCN एक वीक एसिड होता है, इसलिए इसकी रिएक्शन को स्पीड अप करने के लिए हमें माइल्ड बेसिक मीडियम लेना होता है, अदरवाइज ये काफ़ी स्लो रिएक्ट करेगा। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें, यहाँ पे हमने एक Ketone लिया हुआ है, इस Ketone पे सोडियम साइनाइड, सोडियम साइनाइड एक न्यूक्लियोफाइल है, ये क्या करेगा, इसके साथ अटैक करेगा। अटैक करने पे देखें साइनाइड यहाँ पे ऐड होगा। नाउ HCl का काम क्या है, HCl इसको प्रोटॉन डोनेट करेगा और ये साइनोहाइड्रिन बन जाएगा। नाउ द क्वेश्चन इज कि क्या ये साइनोहाइड्रिन ऑप्टिकली एक्टिव है? आंसर है नहीं। क्यों? बिकॉज यहां पे अगर आप देखें तो दोनों साइड जो ग्रुप हैं वो सेम है, इक्वल डिस्टेंस पे सेम ग्रुप आ रहे हैं। So it is not necessary कि रेसमिक मिक्सचर हमें मिलेगा। रेसमिक मिक्सचर मिल सकता है अगर कायरल कार्बन प्रोडक्ट में प्रेजेंट होगा, बट अगर कायरल कार्बन नहीं है तो ऑप्टिकली एक्टिव प्रोडक्ट हमारा रेसमिक मिक्सचर के फॉर्म में नहीं मिलेगा।